नमस्कार, मैं चिरंतन कोठारी। आज नव भारत टैलेंट हब में जो हम ट्रेनिंग की शुरुआत करने जा रहे हैं, सबसे पहले आइए बात करते हैं कम्युनिकेशन पर। कम्युनिकेशन क्या होता है? अपने आप को समझाने का अंदाज है कम्युनिकेशन। आप जो कहना चाहते हैं अगर वो सामने वाला समझ पा रहा है तो आपका कम्युनिकेशन अच्छा है। देखिए, कम्युनिकेशन का मतलब जब दो लोग आपस में बात कर रहे हैं और दोनों एक दूसरे की बात को समझ पा रहे हैं तो उसे कम्युनिकेशन कहते हैं। कम्युनिकेशन वर्बल भी होता है, नॉन वर्बल भी। ज़रूरी नहीं है आप बोलेंगे तभी कम्युनिकेट कर सकते हैं। आपका एटीट्यूड, आपका कॉन्फिडेंस, आपका ड्रेसिंग सेंस, ये सब कम्युनिकेट करता है सामने वाले से। कम्युनिकेशन के दो स्तंभ हैं, एक है एटीट्यूड, एक है कॉन्फिडेंस। आपका एटीट्यूड और आपका कॉन्फिडेंस ही आपके कम्युनिकेशन को मैटर करेगा। देखिए, कम्युनिकेशन आपके कॉन्फिडेंस पर डिपेंड करता है। अगर आपको समझ लीजिए, एक एग्जांपल लेते हैं, आपको कोई टॉपिक का 20% बहुत अच्छे से आता है तो उसको समझाने का आपको एक अलग ही कॉन्फिडेंस होगा, लेकिन जो 80% पार्ट है आपको नहीं आता, तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपना कॉन्फिडेंस डाउन कर लेंगे। हमें ये मोटिवेट अपने आप को करना है कि हमें वो 20% पार्ट बहुत अच्छे से आता है और यही सामने वाले को समझाना है कि जो मुझे 20% आता है उसमें मैं इतना अच्छा हूँ, इस बिहाफ पर आप मुझे जॉब दीजिए। तो अपने वैल्यू पर, अपने ओहदे पर आप पूरा कॉन्फिडेंस रखें और पूरे कॉन्फिडेंस से कम्युनिकेट कीजिए। आप जिससे कम्युनिकेट कर रहे हैं वो भी एक इंसान ही है। आप अपने घर वालों से कम्युनिकेट करते हैं, अपने दोस्तों से कम्युनिकेट करते हैं, तब तो हम कोई हेजिटेशन नहीं करते, तब तो हम कोई तैयारी नहीं करते। तो इंटरव्यू करने के लिए तैयारी करने की जरूरत कहाँ है? आप वैसे ही कम्युनिकेट करें जैसे आप कंफर्टेबल हो, जैसे आप कैजुअल हो। उसके लिए एक अलग हेडेक लेके मत जाइए, उसी कॉन्फिडेंस से जाइए, फिर देखिए आपका रिजल्ट कुछ और ही आएगा। हम कम्युनिकेशन कुछ भी नहीं है, इसको बिना बात हम लोग इतना हवा बना देते हैं। सिर्फ आप थोड़ी समझ अगर रखेंगे तो आपकी कम्युनिकेशन बहुत अच्छी हो सकती है, आपका इंटरव्यू बहुत अच्छा हो सकता है। आप ये मत सोच के जाइए कि आज कुछ बड़ा करने जा रहा हूँ, आप नॉर्मली जाइए, फिर देखिए आपका कम्युनिकेशन कितना अच्छा होता है। देखिए, कम्युनिकेशन को सिखाने के बहुत तरीके हैं, बहुत थ्योरेटिकल एस्पेक्ट पे हम बात नहीं करेंगे। नवभारत टैलेंट हब हमेशा आपको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देगा जो आपको जॉब पाने में बहुत मदद करेगा। नवभारत टैलेंट हब में कम्युनिकेशन में हम कैसे कम्युनिकेट किया जाता है, कम्युनिकेशन एक्चुअल होता क्या है, प्रैक्टिकली ये सिखाया जाएगा आपको। नवभारत टैलेंट हब में कम्युनिकेशन, उसके एस्पेक्ट, उसको ऐसे प्रैक्टिकली हम समझेंगे ताकि आप कहीं भी जाएं तो उस कॉन्फिडेंस से जाएं, उस एटीट्यूड से जाएं कि आपको जॉब मिले और सामने वाले को लगे कि आज जिससे हमने इंटरव्यू लिया है वो बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड है, बहुत ही डिसिप्लिन्ड है और एक कंपनी के लिए एक अच्छा एटीट्यूड रखने वाला है और कंपनी को बहुत मदद करेगा आगे। तो अपना एटीट्यूड आप हमेशा ऐसा रखें कि सामने वाला आपको समझे कि हाँ, इस आदमी से जुड़कर हमारी कंपनी को भी फ़ायदा होगा। आपका कम्युनिकेशन ऐसा होना चाहिए। तो नवभारत टैलेंट हब अपनी ट्रेनिंग में इसी टाइप के कम्युनिकेशन के बारे में, प्रैक्टिकल कम्युनिकेशन के बारे में सिखाने जा रहा है। आप हमसे जुड़िए, फिर देखिएगा कितना फ़र्क आता है आपके अंदर। नमस्कार।